कितना अच्छा होता ना हमें कोई ऐसी चीज़ मिल जाती जो हमारे चेहरे को खूबसूरत बना दे। हमारे चेहरे पर जो बारीक बारीक से बाल होते हैं ना, चेहरे पर जो हमारे अनवांटेड हेयर होते हैं, उन्हें बिल्कुल हटा दे, ताकि हमें बड़ा अच्छा लगे कि हमारे चेहरे पर बिल्कुल भी अनचाहे बाल नहीं हैं। यदि आप भी कोई ऐसी चीज़ की तलाश कर रहे हैं जो चेहरे के दाग धब्बों को हटा दे, डेड सेल को रिमूव कर दे और जो चेहरे पर Facial Hair होते हैं उन्हें बिल्कुल हटा दे। दोस्तों, अक्सर ऐसा होता है कि चेहरे पर होठों के ऊपर बारीक बारीक से बाल ज़्यादातर लोगों को हो जाते हैं। किसी को चिन पर होते हैं, किसी को होठों के ऊपर होते हैं, किसी को गाल पर और कभी-कभी तो किसी-किसी को पूरे चेहरे पर अनचाहे बाल हो जाते हैं, जो कि दिखने में बड़े ख़राब लगते हैं और हमें भी बड़ा बुरा लगता है। कैसे हटाएं? आज अपने YouTube परिवार के लिए कुछ ऐसी रेमेडी लेकर आई हूँ जिसके पहले बार के इस्तेमाल से आप फ़र्क महसूस करने लगेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर मैंने लिया है गेहूं का आटा, या फिर आप बेसन भी ले सकते हैं, वीट फ्लोर या फिर ग्राम फ्लोर। अगली चीज़ कोलगेट पेस्ट, आपको कोलगेट नहीं जो भी कंपनी का चाहें ले सकते हैं। वाइट टूथपेस्ट लेना है, मेरे कहने का मतलब जेल वाला टूथपेस्ट ना लें। ये जादुई पत्थर देख रहे हैं ना, तो जल्दी से कमेंट करके बताइए ये कौन सा जादुई पत्थर है जिसका इस्तेमाल आज मैं अनचाहे बालों की जड़ों को कमज़ोर करने के लिए करने वाली हूँ। ये जादुई पत्थर है एलम, जिसे हम लोग फिटकरी भी कहते हैं। दो चुटकी आपको यहाँ पर फिटकरी का पाउडर लेना है। एक छोटा टुकड़ा मैंने यहाँ फिटकरी का लिया है, कूट लीजिए, पाउडर बना लीजिए। दो चुटकी फिटकरी के पाउडर को आपको इस जादुई पैक में मिलाना है। देखिए मिलाकर जो रिजल्ट मिलेगा ना, फिटकरी क्या करती है पता है आपको? हमारे बालों की जड़ों को कमज़ोर बनाती है और अनचाहे बालों को हटाने में मदद करती है। साथ में लेना है दो चुटकी खाने वाला सोडा, मीठा सोडा, जो कि जड़ से कमज़ोर हुए बालों को हटाने का काम करेगा। सोडा, बेकिंग सोडा, जिसे हम लोग सोडियम बाइकार्बोनेट भी कहते हैं। साथ ही साथ इस पैक को, इस जादुई पैक को और पावरफुल बनाने के लिए मैं यहाँ इस्तेमाल करूँगी राइस फ्लोर का, चावल का आटा। नहीं है अगर आज आपके पास राइस फ्लोर तो उसकी जगह आप ग्राम फ्लोर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये सारी चीज़ें ज़्यादातर हमारे पास होती हैं और हमारे स्किन के लिए बहुत फ़ायदेमंद होती है। राइस फ्लोर हमारे स्किन को टाइट करता है, हमारी त्वचा को जल्दी लूज़ होने नहीं देता, हमारी त्वचा पर जल्दी रिंकल्स आने से बचाता है चावल का आटा, राइस फ्लोर। दो चम्मच चावल का आटा ले लीजिए, दो चम्मच गेहूं का आटा, दोनों को मिक्स करें इस पैक को बनाने में।
इस जादुई पैक का इस्तेमाल सभी उम्र वाले कर सकते हैं। जो कम उम्र की गर्ल्स हैं, वे भी लगाएँ। मेरे जैसे जो ज़्यादा उम्र की महिलाएँ हैं, वे भी इस पैक को ज़रूर लगाइए। आपके चेहरे पर निखार आएगा, सारे डेड सेल रिमूव होंगे। चेहरे पर जो बारीक बारीक से काले काले बाल हैं ना, जो कि सुंदरता को फीका कर देते हैं, बिल्कुल जड़ से कमज़ोर होकर टूट जाएँगे। दो चुटकी फिटकरी का पाउडर डालना ही डालना है। फिटकरी जो है, वो सबसे मेन इंग्रेडिएंट है, स्टार इंग्रेडिएंट है आज की रेमेडी का। ये वही एलम है, फिटकरी है, जिसका इस्तेमाल हमारे दादा नाना किया करते थे। शेविंग करने के बाद, दाढ़ी बनाने के बाद हमेशा फिटकरी को चेहरे पर गीला करके लगा लिया करते थे। क्यों? इससे दाढ़ी मूछ के बाल जल्दी ग्रो नहीं होते थे, जल्दी उगते नहीं थे, उन्हें बार बार शेविंग करना नहीं पड़ता था। ये कारण है। तो यही फिटकरी हमारे चेहरे के Facial hair की ग्रोथ को कम कर देगी। सोडा जो मैं यहाँ डाल रही हूँ, बेकिंग सोडा जो है, वो हमारे कमज़ोर हुए बालों को उखाड़ने में मदद करेगा। आधा चम्मच के करीब मैंने सोडा डाला है क्योंकि पैक थोड़ा ज़्यादा है। आप कम बना रहे हैं ना तो वन फोर्थ टीस्पून डालें, ज़्यादा नहीं। नींबू का रस ज़रूर डालें। सोडा जो है वो लेमन के साथ मिलकर रिएक्ट करता है और तेज़ी से हमारा ये पैक वर्क करेगा। आधा नींबू का रस पूरा डालिए, तभी रिजल्ट अच्छा मिलेगा। लेमन जूस विटामिन सी से भरपूर होता है। हमारे अनचाहे बालों को हटाने के बाद हमारी त्वचा पर जो कालापन आ जाता है, जो ब्लैकनेस आ जाती है, उसे नेचुरल तरीके से नींबू का रस ब्लीच करके रंग को साफ कर देता है। तो अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इस पैक को आपको लगाना है। कम से कम 10 मिनट तक इस पैक को लगाइए, कमाल का रिजल्ट मिलेगा परिवार को मेरे। तो अच्छी तरह से इसे आप मिक्स करेंगे, धीरे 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 करके आप इसे मिक्स कर लीजिए। देखिए बहुत अच्छा ये पैक बना है हमारा। और सभी उम्र वाले लगाएं। 10 मिनट्स के बाद हल्के हाथों से रगड़ते हुए आप इस जादुई पैक को निकालें। इसके साथ ही साथ आप चाहें तो यहाँ पर कभी-कभी हल्दी मिला सकते हैं। मैंने अपनी बेटी के लिए दोनों ही तरह का इस पैक को बनाया है। कभी मेरी बेटी इस तरह से वाइट पैक को लगाती है और कभी-कभी वो दो चुटकी हल्दी भी मिला लेती है। मैं आपको दोनों ही लगाकर चेहरे पर बताने वाली हूँ। हल्दी वाला भी बिल्कुल ऐसे ही बनाना है, चुटकी भर हल्दी मिला लीजिए ताकि हमारे चेहरे पर कालापन दूर हो सके, चेहरे पर मुहासे, एक्ने, फोड़े फुंसी का होना बंद हो सके।
हाथों से लगाएं, ब्रश से लगाएं, जिसमें भी आप कंफर्टेबल हैं आप इस पैक को लगाएं। इसकी कंसिस्टेंसी को ध्यान से देखिएगा दोस्तों, ना ये बहुत पतला है और ना ही बहुत गाढ़ा है, ताकि आसानी से चेहरे पर स्प्रेड हो सके और अपना असर दिखा सके। लगाइए पूरे चेहरे पर। तो मेरी बेटी ने क्या किया है, देखिए आप ध्यान से देखेंगे ना, आधे चेहरे पर हल्दी वाला थोड़ा सा पैक लगा कर रखा है आज उसने, और इस तरह से आधे चेहरे पर आपको वाइट पैक को लगा कर दिखा रही है। कमाल का रिजल्ट मिला है उसे। तभी तो मेरी बेटी बहुत खुश होकर इस जादुई पैक को आपको लगाकर बता रही है। उसके जो बालों की ग्रोथ है बहुत हद तक कम हो गई है। ऐसा लगता है महीने दो महीने में कि फिर से होठों के ऊपर काले बाल दिख रहे हैं या हमारी चिन के पास थोड़े बाल दिख रहे हैं। आप इस जादुई पैक को वापस लगा लीजिए। हल्के हाथों से मसाज करते हुए लगाएं ताकि फिटकरी के कारण जड़ से कमज़ोर हुए बाल उखड़ सकें, निकल सकें और हमें अनचाहे बालों से छुटकारा मिल सके और हमारी सुंदरता पर चार चांद लग जाएं। इसे मिक्स करने के लिए मैंने कच्चे दूध का इस्तेमाल किया है, रॉ मिल्क, जो कि एक बेस्ट क्लिनजर होता है, हमारे स्किन को सॉफ्ट बनाता है कच्चा दूध। हमारे स्किन के कॉम्प्लेक्शन को लाइटन और ब्राइटन करता है रॉ मिल्क। तो हल्के हाथों से मसाज करते हुए इस जादुई पैक को लगाएं। कभी भी चेहरे के बालों को हटाने के लिए थ्रेडिंग ना कराएं, स्किन लूज होती है। वैक्सिंग तो बिल्कुल ना कराएं और शेविंग का सहारा तो कभी भी ना लें, और ज़्यादा बाल आते हैं। देखिए एक तरफ हल्दी वाला पैक लगाया है उसने चुटकी भर डालकर और एक वाइट पैक। दस मिनट के बाद मेरी बेटी ने इस पैड को हल्का सा गीला कर लिया है और हल्के हाथों से रगड़ कर निकाला है ताकि फिटकरी के कारण जड़ से कमज़ोर हुए बाल निकल सकें और रिजल्ट पहली बार में ही मिल सके। वीडियो कैसा लगा? वीडियो पसंद आया है वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। Tips Theatre चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।